यह उत्रप्रदेश में आईल चुनाओ बा तो देखा समाजवादी पार्टी में कितना बवाल बा दरसर उत्रप्रदेश में लोगसबा चुनाओ के सीटों को लेकर राजनेतिक पार्टीों के दिगज नेताओं के बीच खूब तिगड़म नजर आ रहा है ऐसे में उत्रप्रदेश के होट सीटों पर एक दिल्चस्प लड़ाई देखने को मिल रही है लड़ाई है समाजवादी पार्टी और उसी के कुछ मंत्रियों के बीच जिसमें पार्टी चीफ अखलेश च्यादों की मुसीबते पढ़ गई एक बार फिर सपा में कुछ ऐसा हुआ है जिसे न शिर्प्रदेश की जनता का ध्यान अपनी तरफ खीच लिया है बलकि अखलेश यादों को भी खासा परिसानी का सामना करना पड़ा है जरसल चाचा शिउपाल के एक बयान के चलते उनके भतीजे अखलेश यादों बड़ी विदम्बना में फस गये खबर है कि उत्तरपदेश की होट स्रीटों में से एक बदायू लोकसवा सीट से सपा अपना प्रत्यासी बदल सकती है यहां से अखलेश ने अपने चाचा शिउपाल के नाम पर मुहर लगाई थी मगर अब उनके बेटे आदित यादों को यहां से टिकट दिया जा सकता है यह फैसला पार्टी को शिउपाल यादों के चलते लेना पड़ सकता है क्योंकि वो अपनी सीट से अपने बेटे आदित यादो को चुनाओ लड़वाना चाह रहें। इस खबर के सामने आते ही सपा खेमे में हलचल तेज हो गई। वहीं सियासी जानकारों में ये सवाल उटने लगा है क्या आखिर बेटे को सुपाल बदायू से क्यों लड़वान कर रहे थे कल अचानक सुच्रा मिली कि कारकरताओं ने आदित के लिए महर लगाई है क्यों ऐसा हुआ कि आप चुनाओ लड़ रहे थे और आदित पर भरुसा जता रहेंगा अरे तुम लोग पढ़े लिखे लोग वहां जनता ने जहां जहां गए हैं मीटिंग करी हैं सम्मिलन करे हैं तो जनता ने मांग करी है कि एवा चाहिए तो आप टिकेट की क्या संभावना है कब तक मिल जाएगी कैसे पिर आप देखते हैं कि आदित को टिकेट मलती तो कितनी जीट कितने मत होसें अबी जो समाजवारी पार्टी की सुची जारी होई है उसमें किसका नाम किसका नाम आपका है तो प्राश्ची नेतर इतवड़ी जारी करेगर उसमें हमारा नाम है और यह देखिए कुछ रट्नीच इससे हमेए अब रड्नीच आपको तो नहीं बता दी जाईगी इस है तो रड्नीचग को डश्क्री कुछ न driving चुनाओं के एलान के बाद से ही अखलेस अपने प्रत्यासियों को बदलते नजर आ रहें ऐसे में उनका ये रवय्या मत दाताओं पर गलत प्रभाव डाल सकता है समाधवादी पार्टी के इन हलातों को देखने के बाद सियासी जानकारों का तो कुछ ऐसा ही मानना है उनका मानना है कि सपा अपनी जमीनी इस्थिती को समझ नहीं पा रही है और नहीं इस पर कोई ठोस रणनीती बना पा रही है हर बार अखिलेश अपने प्रत्यासी की घोस्ना करते हैं और उसके बाद किसी बड़े सपया नेता के दबाओं में उस प्रत्यासी को बदल देते हैं इससे पहले रामपूर हो या मुरादाबाद, विजनौर हो या मेरट उन्होंने हर जगह यही किया ऐसा माना दारा है कि इस मुद्दे से लोकसबा चुनाओं में सपा को नफा कम और नुक्सान जादा है क्योंकि उनके फैसलों से न सिर्फ उनके साथी दल बलकि उनके समर्थकों की नराजगी चुनाओं में महगी पड़ सकती है अब आगे क्या होगा ये देखना तो दिल्चस्प होगा मगर आप अपनी राए कमेंट बॉक्स में चरूर दीजेगा वारत समचार के डिजिटल डेस्ट से विश्वेश थिवारी